फ़िल्म की शुरुआत एक कॉलेज को दिखाने से हुई, जहाँ पर चार लड़कियों का एक ग्रुप था। इनमें एक का नाम रैन था। ये चारों फैसला करती हैं कि काफ़ी वक्त से हमने क्योंकि एक साथ वक्त नहीं गुजारा तो हम रात को एक साथ खूब मस्ती करेंगे, एंजॉय करेंगे। हम में से ही एक दोस्त के घर पर, जिस पर सारी खुशी खुशी मानकर अपने अपने घर चली गई। इन दोस्तों में एक जिसका नाम हैली था, वो अपनी फैमिली के साथ बैठी खाना खा रही थी। जी हाँ वो सबको बताती है कि मैंने आज अपने दोस्तों के साथ रुकना है, थोड़ी देर में मैं निकल जाऊँगी। जो सुनकर उसकी छोटी बहन कहती है कि प्लीज़ मुझे भी अपने साथ ले चलो। इस पर वो मना कर देती है, ये कहकर कि मैं तुम्हें साथ लेकर नहीं जा सकती क्योंकि रात मैंने वहीं रुकना है। अब थोड़ी देर बाद यहाँ रैन आई हेली को लेने, जिसके बाद ये दोनों अपनी उस दोस्त के घर जाने के लिए निकल जाती है जहाँ आज रात इन्होंने रुकना है। कुछ ही देर में चारों दोस्तें इकट्ठा हो गई और प्लान बनाने लगती है कि कैसे आज रात वो इंजॉय करें, जहाँ इन्हें मजा भी आए और ये बोर ना हो। तभी इनकी एक दोस्त बताती है कि हमारे जो मेल फ्रेंड्स हैं वो भी आज रात बिल्कुल हमारी ही तरह इकट्ठा हुए हैं, पर वो पार्टी करने या ऐसे किसी मकसद के लिए नहीं, बल्कि वो वहाँ एक खुफिया काम करने वाले हैं। वो खुफिया काम ये है कि वो Slender Man को बुलाने वाले हैं। सब Slender Man का नाम सुनते ही पूछती है Slender Man ये क्या होता है, जिस पर उनकी दोस्त अपने मोबाइल में Slender Man के बारे में सर्च करके बताती है कि वो एक पतला सा लंबा सा अजीब सा आदमी होता है जिसका चेहरा नहीं है। इसके पास ऐसी शैतानी ताकतें हैं जिनके जरिए ये बच्चों और बड़े लोगों को गायब करता है। ये पहले उनके दिमाग पर कंट्रोल करता है, फिर उन्हें गायब करके या तो मार देता है या जिंदा ही छोड़ देता है। पर वो जिंदा बचा इंसान ऐसे ही नहीं रहता, बल्कि हमेशा के लिए बर्बाद हो जाता है। Slender Man के पीछे अजीब तरह की शाखें भी निकलती हैं, जैसे पेड़ की होती हैं। आज तक किसी को भी पता नहीं चल पाया कि आखिर वो ऐसा करता क्यों है। ये सुनते ही उनकी एक दोस्त अपने लैपटॉप में Slender Man के बारे में एक वीडियो चला देती है, जिसमें बताया जा रहा था कि आप Slender Man को कैसे बुला सकते हो। ये देखकर लड़कियां खुश हो गईं और जानना चाह रही थी कि आखिर उसे कैसे बुलाया जाता है, वीडियो में क्या होगा। इस सोच के साथ वो वीडियो चला देती है। वीडियो में बताया जाता है कि सबसे पहली बेल बजने पर तुम्हें अपनी आंखें बंद करनी होंगी, दूसरी बेल बजने पर तुम्हें अपनी सारी सोचों को छोड़कर बस गौर करना, ध्यान लगाना होगा, और फिर जैसे ही तीसरी बेल बजेगी तुम अपनी आंखें खोल लेना। जिसके बाद ये चारों लड़कियां वीडियो के मुताबिक सब करती हैं। जैसे तीसरी बेल बजी सब अपनी आंखें खोल लेती हैं, जिसके साथ ही उन्हें स्क्रीन पर एक अजीब सा पेड़ दिखाई दिया और फिर अचानक स्क्रीन पर तेजी से अजीब तरह की तस्वीरें चलना शुरू हो गई, जो सारी चीजें काले जादू और शैतान की तरफ इशारा कर रही थी। और इसी के साथ वीडियो यही खत्म हो जाती है। ये वीडियो उन्हें जरा पसंद नहीं आई, कहती है उफ कितनी बकवास वीडियो थी, जो कहकर वो सो जाती है। पर बार बार उनकी आंख खुल रही थी क्योंकि कहीं ना कहीं वीडियो की वजह से उनके अंदर अब एक डर आ गया था। अगले दिन हैली जब अपने कमरे में सो रही थी तो उसे अजीब सा सपना आया, जिसमें अचानक वो उठकर एक जंगल में चली गई और उसे वही अजीब सा पेड़ दिखाई दिया जो उन्होंने वीडियो में देखा था। पेड़ पर उसने जैसे गौर किया उसे अजीब सी चीज दिखाई दी, जिस वजह से फौरन उसकी आंख खुल जाती है। खैर अब ऐसे ही दो हफ्ते गुजर जाते हैं, जहाँ सभी कॉलेज के स्टूडेंट्स को एक प्रोजेक्ट के लिए कब्रिस्तान ले जाया जाता है। यहाँ हैली अपने दोस्तों से पूछती है कि तुम्हें भी बुरे सपने आते हैं, अजीब से डरावने से जैसे मुझे आते हैं। रेन कहती है कि हाँ मुझे आते हैं, लेकिन बिल्कुल वैसे जैसे वो अजीब वीडियो थी। तभी हैली की नजर अपने दोस्त पर गई जो आगे बढ़ने की बजाय वहीं खड़ी होकर बड़े गौर से जंगल को देखने लगती है। हेली उससे पूछने लगी, क्या हुआ, वहाँ क्या देख रही हो, ठीक तो हो? पर वो लगातार वहीं देखती जा रही थी, कोई जवाब नहीं देती, जिस वजह से वो वहाँ से चली जाती है। जबकि वो अभी भी वहीं खड़ी होकर लगातार जंगल में पेड़ों की तरफ ही देख रही थी, काफी घबरा भी रही थी। जोर जोर से पेड़ हिल रही थी, आसमान भी अजीब सा हो गया था। ऐसा लग रहा था जैसे पेड़ बोल पा रहे हो और उसे अपने पास बुला रहे हैं, जिससे उसका डर और बढ़ गया। और फिर इसके साथ ही वो लड़की गायब हो गई, जहाँ उसकी दोस्ती काफी परेशान नजर आ रही थी और उसे ढूंढने की बहुत कोशिश की जा रही थी, पर उसका कुछ भी अता पता नहीं था। पुलिस की पूरी टीम को भी बुलाया गया, लेकिन उसका कुछ पता नहीं चल पाता। इसी वजह से मायूस होकर सबको वापस अपने अपने घर जाना पड़ता है। हेली जब घर आई तो उसकी छोटी बहन कहने लगी कि तुम अपने दोस्त के गायब होने की वजह से बहुत परेशान हो, है ना? अगर तुम उसके बारे में कुछ जानती हो तो मुझे बता सकती हो। अभी वो दोनों बातें कर ही रही थी कि तभी बाहर से आवाज आती है। हेली अपनी बहन को वहीं छोड़कर बाहर चेक करने जाती है, जहाँ उसे पता चला कि ये तो मेरी उस दोस्त के डैड हैं जो गायब हो गई है और वो उसी के बारे में पूछने आई थी। वो बहुत भड़के हुई थी। अचानक हेली को गले से पकड़कर अपनी बेटी के बारे में पूछने लगी कि बताओ वो कहाँ है, उस दिन कॉलेज में तुम्हारे साथ ही थी वो। ये हंगामे की आवाज सुनकर हेली की मोम डैड वहाँ आ गई। जब उन्होंने देखा कि उसकी दोस्त के डैड इतना बुरा बर्ताव कर रहे हैं तो उन्होंने पुलिस में उसकी रिपोर्ट कर दी। कुछ देर के बाद पुलिस यहाँ आई और उन्हें अपने साथ ले जाती है। फिर अगले दिन हेली कॉलेज जाकर कल रात हुए हादसे के बारे में बताती है, जो सुनकर रैन कहती है कि तुम्हें नहीं लगता कि सब वाकई अजीब है, मुझे तो लगता है कि उसके डैड का गुस्सा ठीक है। अचानक ही उनकी बेटी गायब हो गई है, मेरे ख्याल से ये सब उस वीडियो की वजह से हुआ है। वो हमारी दोस्त थी तो अब हमारा फर्ज बनता है कि मिलकर उसे ढूंढे और वापस लाएं। जिसके बाद ये तीनों फैसला करती है कि आज रात हम अपने उस दोस्त के कमरे में जाएंगे ताकि वहाँ से कोई सुराग मिल जाए, हो सकता है उसके गायब होने के बारे में वहाँ से कोई जानकारी ही मिल जाए। इसी सोच के साथ ये उसके घर के लिए निकल गई। रेन दरवाजे पर खड़ी होकर उसके डैड का ध्यान भटकाती है, जबकि इतनी देर में अंदर जाकर दोनों दोस्तें अपने गायब हुई दोस्त का लैपटॉप ले आती हैं। लैपटॉप के पास से उन्हें कुछ ड्राइंग्स मिली जिनमें एक अजीब सा पेड़ था, उसके आगे आदमी खड़ा हुआ था और एक बच्ची फांसी से लटकी हुई थी। अभी दोनों दोस्तें रेन के घर पहुंची और वहां जाकर अपनी दोस्त के लैपटॉप को ऑन करती हैं, जहां इन्हें पहले वीडियो मिली। इसमें तो छोटी बच्चियां भाग रही थी, वो जंगल की तरफ जा रही थी, जहाँ पर सामने खड़ा Slender Man उन्हें ही घूर रहा था। Slender Man पेड़ों के पास खड़ा हुआ था, सच में काफी लंबा पतला था और चेहरा था भी नहीं, जैसे आंख नाक मुंह कुछ नहीं। इन्हें फिर एक दूसरी वीडियो मिली जहाँ एक बच्चा जंगल में खेल रहा था कि तभी उसके पास Slender Man आने लगा, जो धीरे धीरे उसकी तरफ बढ़ रहा था। बच्चा बहुत डर गया, चिल्लाने लगता है। चेक करने पर उन्हें अपने दोस्त की चैट मिली, जहाँ वो एक यूजर जो लड़की थी उसके साथ बातें किया करती थी। यहाँ उन्हें अपने दोस्त की वीडियो भी मिली जो थी उसी जंगल की। वो आगे बढ़ ही रही थी कि तभी अचानक सामने देखकर वो डर गई और इसी के साथ वीडियो यहीं पर खत्म हो गई। अब यहाँ से ज्यादा कुछ उनके हाथ नहीं लगा तो दोनों दोस्तें अपने घर चली जाती हैं। रात में रेन दोबारा से लैपटॉप ऑन करती है, जहाँ उसी यूजर लड़की का मैसेज आया हुआ था। रेन उसे कहती है कि मैं उसकी दोस्त हूँ, हमारी वो दोस्त गायब हो गई है अचानक, तो क्या तुम हमारी मदद कर दोगी उसे ढूंढने में? इस पर वो यूजर लड़की कहने लगी कि हाँ क्यों नहीं, पर उसके लिए तुम्हें जंगल जाना होगा और जैसे जैसे मैं कहूंगी वैसा करना होगा। फिर अगले दिन रेन अपने दोनों दोस्तों से मिलकर उन्हें सब बता देती है कि मैंने उस यूजर लड़की से बात की थी, मैंने उससे मदद मांगी तो वो हमारी मदद करने को तैयार हो गई। उसने कहा कि हमें उसी जंगल में जाना होगा क्योंकि हमारी दोस्त वहीं से गायब हुई। ये बात भी सामने आई कि उसे Slender Man ने अगवा करके ले गया है और अगर हम अपनी कीमती चीजें उसे दे दे तो हमें हमारे दोस्त वापस लौटा सकता है। इसलिए रात को ये तीनों दोस्तें अपनी अपनी कीमती चीजें लाकर जंगल में चली जाती हैं। रेन हाथ की बनी मिट्टी के बर्तन लाती है जिनसे उसे प्यार था। दूसरी दोस्त अपने और अपने डैड की तस्वीर लाती है जो उसके डैड के साथ उसकी आखिरी तस्वीर थी, क्योंकि फिर उनकी मौत हो गई और वो अपने डैड से बहुत प्यार करती थी। हैली अपनी छोटी बहन का कंबल लेकर आती है जिसे उनकी दादी ने बनाया था। अब ये तीनों लड़कियां ये सामान वहीं रखकर आंखों पर पट्टी बांधकर बैठ जाती हैं और Slender Man को बुलाने लगती हैं। अब जैसा कि हम जानते हैं तीन बेल्स की बजते वो आएगा, पर इस प्रोसेस का असूल था कि आपने अपनी आंखें नहीं खोलनी। अब जैसे ही पहली बेल बजी उनकी दोस्त पट्टी हटाकर देखने लगती है, लेकिन जब उसे कोई नहीं दिखा तो वो दोबारा से पट्टी बांधकर आंखें बंद कर लेती है। इसके बाद दूसरी बेल बजी और फिर तीसरी। तीसरी बेल के बजते ही आसपास का माहौल और मौसम बदलने लगा। अब जिसने पट्टी खोली थी उस दोस्त को लगा कि मेरे पीछे कोई खड़ा है, इसलिए वो पट्टी उतार कर दोबारा से देखने लगती है। आसपास जब वो देख रही थी तो उसी पेड़ के पास कोई देखा जो एकदम से हिल जाता है, जिसे देख वो इतना डर गई कि वहाँ से उठकर भागने लगती है। भागती भागती जंगल में काफी अंदर आ गई, एक जगह पर आकर गिर जाती है, जहाँ तभी उसके पास आता है Slender Man और उसे डराने की कोशिश करने लगता है। उसके चीखों की आवाज रेन और हैली ने भी सुन ली थी, इसलिए वो भी अपनी अपनी पट्टी हटाकर उसे ढूंढने लगती है। काफी ढूंढने के बाद उन्हें उनकी दोस्त सही सलामत मिल जाती है, जिसे देखकर उनकी जान में जान आई। वो फैसला करती है कि फौरन हम यहाँ से चली जाएंगी, इससे पहले यहाँ कोई बड़ी मुसीबत यानी Slender Man आए। अपने अपने घर आकर सब सो जाती है, जहाँ हैली को सपना आने लगा। उसे पुरानी यादें दिखाई देने लगती है जब वो सारी दोस्तें एंजॉय करती थी, तब वो अपने गायब हुए दोस्त को याद करने लगती है। इसके बाद हम इनकी दूसरी दोस्त को देखते हैं। वो जब गाने सुन रही थी तो अचानक उसके मोबाइल में अजीब सी आवाज सुनाई दी गई, इसलिए वो जल्दी से उठकर अपना मोबाइल चेक करने लगी। सर पकड़ के बैठ जाती है क्योंकि काफी परेशान हो गई थी। अब तभी अचानक उसके पास किसी अनजान नंबर से वीडियो कॉल आई। उसने जैसी वीडियो कॉल उठाई तो उसमें साफ साफ दिखाई दे रहा था कि कोई ना नजर आने वाली ताकत उसके कमरे की तरफ बढ़ रही थी, जिसके साथ ही कोई आकर उसका गला दबाने लगता है। वो शीशे के सामने आ गई, देखने की कोशिश करती है कि कौन है जो मेरा गला दबा रहा है, पर उसे कोई चीज दिखाई नहीं देती। इसके बाद हम कॉलेज का सीन देखते हैं जहाँ ये दोस्तें परेशान थीं क्योंकि एक के बाद अब उनकी दूसरी दोस्त का भी कोई अता पता नहीं था। वो काफी दिनों से कॉलेज नहीं आ रही थी। क्लास खत्म होने के बाद हैली जब अपने घर के लिए जा रही थी तो तभी उसका दोस्त भागता हुआ उसके पीछे आया और उसे अपने घर आने की दावत देता है। ये सुनकर हैली के चेहरे पर मुस्कुराहट आई क्योंकि दोनों एक दूसरे को पसंद करती थी। तब वो अपने दोस्त को कल का बोलती है, जिसके बाद वो तो यहाँ से चला जाता है, मगर जब हैली पेड़ की तरफ देखती है तो उसे वहाँ Slender.
Slender Man खड़ा हुआ दिखता है, जो उसे अपनी तरफ बुलाने की कोशिश करता है। अब वो घबरा तो गई थी पर नजरअंदाज करके वहाँ से चली जाती है। उधर रेन लाइब्रेरी में बैठकर Slender Man के बारे में सर्च कर रही होती है। इंटरनेट पर जब उसे खास जानकारी नहीं मिलती तो लाइब्रेरी में रखी किताब पढ़ने लगती है, जिसमें Slender Man की तस्वीर दिखाकर उसके बारे में बताया गया था। वो किताब पढ़ ही रही थी कि तभी अचानक लाइब्रेरी की लाइट चली गई, जिससे रेन काफी डर जाती है। टॉर्च लाइट से डरते डरते आसपास देखने लगती है, जहाँ तभी उसे Slender Man दिखाई देता है। वो इतना डर जाती है कि वहाँ से भागने लगी, लेकिन वो भी उसके पीछे पीछे आने लगा। वो जान बचाकर इधर उधर जाने लगी, लेकिन जहाँ जहाँ वो जा रही थी Slender Man भी वहीं उसके पीछे आता रहा। बुरी तरह वो उसके पीछे पड़ गया था। फिर वो उसके बहुत करीब आकर रेन को पकड़ ही लेता है। उसके चेहरे पर अजीब तरह से हाथ फेरने लगा। यहाँ हम पहली बार Slender Man को इतने करीब से देखते हैं, जो सच में बिना चेहरे वाला बड़ा अजीब आदमी था। अब जैसे वो वहाँ से गायब हुआ, रेन का चेहरा भी वैसा ही हो गया। ना उसकी आंखें थी, ना नाक, ना मुंह। घबराहट में वो हाथ मारकर आसपास चेक करने लगी। अब थोड़ी ही देर में उसे होश आ गया, जहाँ सब नॉर्मल था और ये जानकर उसकी जान में जान आई, ये सब कुछ मेरा वहम है। जिसके बाद वो हैली के पास जाकर उसे Slender Man के बारे में सब बताती है, जो कुछ उसने पढ़ा। वो किताब में उसे दिखाकर बताती है कि वो हमारे दिमाग से खेल रहा है और क्योंकि उनकी दोस्त काफी वक्त से कॉलेज नहीं आई, तो ये फैसला करती है कि हम उसके घर जाकर देखेंगे कि आखिर हुआ क्या, वो घर में है या नहीं, और अगर है तो कॉलेज क्यों नहीं आ रही। जिसके बाद ये दोनों उसके घर पहुंची, घर के अंदर झांकने लगती है और अपने दोस्त को आवाज लगाने लगी। उनकी दोस्त जब बाहर आई तो बड़ी अजीब हालत में थी। वो उन दोनों की बजाय बस सामने ही देखे जा रही थी, एकदम गुमसुम, आंखें अजीब सी, बाल बिखरे हुए थी। उसे देखने से साफ लग रहा था जैसे उसे किसी ने अपने कंट्रोल में कर लिया हो। उसकी ऐसी हालत देखकर रेन और हेली काफी परेशान हो जाती है और फौरन वहाँ से वापस चली गई। रास्ते में हेली रेन को बताती है कि मैंने आज अपने दोस्त के घर पर जाना है, देर हो रही है, मैं जा रही हूँ। जो कहकर वो चली गई। वो जब अपने दोस्त के घर आई तो वो इसे देखकर बहुत खुश हुआ। ये दोनों म्यूजिक लगाते हैं। हेली का दोस्त उसे गले से लगा लेता है, पर तभी हेली को उसमें डरावना सा रूप नजर आया जो उसे मारने की कोशिश कर रहा था। इसलिए वो अपने दोस्त को जल्दी से पीछे धकेल देती है और उसे बता देती है कि मैंने तुम्हारे अंदर कुछ देखा, डरावनी सी आवाज भी सुनी। तब उसका दोस्त कहता है कि घबराओ नहीं, शायद इस Slender Man की वजह से हुआ होगा। तुमने उसकी वीडियो जो देखी थी वो वीडियो मेरे पास भी है, पर मैंने उसे नहीं देखा। हेली उसे कहती है कि देखना भी मत और वादा करो तुम वो वीडियो नहीं देखोगे। उसके दोस्त ने वादा किया। तब हेली को तसल्ली हुई और वो वहाँ से चली जाती है। अगले दिन क्लास में हम हेली के दोस्त को देखते हैं जिसकी बाजू पर अजीब तरह के निशान थे, साथ ही उसकी तबीयत भी ठीक नहीं थी, इसे हेली साफ साफ देख पा रही थी। रात को हेली जब अपना मोबाइल इस्तेमाल कर रही थी तो उसे अपनी गायब हुई दोस्त की आवाज सुनाई दी गई। उसे महसूस हुआ जैसे मेरी दोस्त मुझे बुला रही है, इसीलिए वो बिना सोचे समझे आवाज का पीछा करते करते जंगल में आ गई। जहाँ तभी उसे कुछ दूर खड़ा हुआ Slender Man दिखता है। इसे देखकर वो जल्दी से पेड़ के पीछे छुप गई, पर तब तक वो इसे देख चुका था और पीछे से आकर जोर से उसे पकड़ लेता है, मगर तभी उसकी आँख खुल गई। उसकी जान में जान आई ये सोचकर कि ये मेरा एक सपना था। वो फिर वॉशरूम में आकर शीशे के सामने खड़ी हो जाती है, जहाँ तभी उसकी हालत खराब होने लगी, उसे उल्टी होने लगी और तेजी से उसका पेट फूलना शुरू हो गया। फिर पेट में से शाखें निकलने लगती है, जिससे वो इतना डर गई कि जोर से चीख मार देती है। फिर तभी उसके पेट से निकलने वाली शाखें शीशे पर जाकर लगे, जिससे शीशा टूट जाता है। इसी के साथ दोबारा से हेली की आंख खुल गई। उसे पता चला कि ये भी मेरा एक सपना था और अब जाकर वो असली नींद से जागी थी। पर तभी अचानक उसे अपनी बहन की चिल्लाने की आवाज सुनाई दी। ये जब उसे चेक करने गई तो बहुत डरी हुई थी। वो जोरदार चीख मारकर बेहोश हो जाती है। उसे होश नहीं आ रही थी, इसलिए फौरन हॉस्पिटल ले जाया जाता है। हॉस्पिटल में हेली जब अपना मोबाइल इस्तेमाल कर रही थी तो अपनी बहन के कमरे की तरफ जाने लगी, जहाँ तभी रास्ते में उसने बड़ी अजीब तरह की चीजें देखी, जिसे कुछ लोग काउंटर पर खड़े हैं और उसे घूर रहे हैं। एक अजीब सा आदमी है जो बार टब में लेटी औरत के बाल काट रहा है। साथ में एक फैमिली भी दिखाई दी जो बहुत खुश थी। अब हेली आगे बढ़ती गई, जहाँ उसे अपनी बहन बेड पर तो मिली, लेकिन लाश की तरह, जिसे वो बेजान लेटी है और उसके चेहरे पर कपड़ा है। हेली ने जैसे कपड़ा हटाया, उसकी बहन अजीब तरह से अपना मुंह हिलाने लगी। फिर अचानक हेली की बाजू पकड़ लेती है। ऐसा होते ही हेली एकदम ख्यालों में घूम गई, जिसके फौरन बाद उसे दोबारा से वही जंगल दिखाई दिया गया, जहाँ उसके जिस्म पर कपड़े नहीं है और बड़ी अजीब हालत में वो कब्र में लेटी हुई है। उसका चेहरा जोर जोर से हिल रहा था, जबकि जिस्म के बाकी हिस्से बड़े अजीब अंदाज में दूर दूर पड़े थे। फिर एकदम उसकी आंखों और मुंह से शाखें निकलकर उसके चेहरे को कवर कर लेती हैं। इसी के साथ हेली वापस अपने होश में आ गई, लेकिन होश में आने पर उसने देखा कि वो किसी को चाकू से मार रही है और फिर एक चीख के साथ वो वापस अपने होश में आ गई। उसे पता चला कि अभी तक मैंने जो भी देखा वो बस मेरा वहम था, हालांकि सब नॉर्मल है। पर तभी उसकी बहन की हालत बिगड़ने लगी। वो जोर जोर से रो रही थी, चिल्ला रही थी, किसी के भी काबू नहीं आ रही थी, इसलिए उसे फौरन इमरजेंसी में शिफ्ट कर दिया जाता है। जाते जाते वो बार बार एक ही बात किए जा रही थी कि उसका चेहरा नहीं था, जो सुनकर हेली काफी परेशान रह गई, क्योंकि वो जान गई थी कि मेरी बहन Slender Man की बात कर रही है और ऐसा इसके साथ वही कर रहा है, वो इसके दिमाग के साथ खेल रहा है। घर जाकर हेली अपनी बहन का लैपटॉप चेक करती है, जहाँ से उसे अपनी बहन की वीडियो मिली, जिसमें रेन उसकी बहन को कह रही थी कि अपनी सबसे प्यारी चीज कुर्बान कर दो। ये देखकर हेली को अपने दोस्त रेन पर शक हुआ, इसीलिए उसके घर जाने के लिए निकल गई। घर आकर उसने देखा कि रेन खिड़की पर खड़ी होकर अपनी जान लेने की कोशिश कर रही है, पर ठीक टाइम पर हेली ने वहाँ आकर उसे वापस खींचकर उसकी जान बचा ली। होश में आने पर रेन से वो पूछने लगी कि तुमने मेरी बहन का इस्तेमाल क्यों किया। इस पर रेन रोते रोते उसे बताने लगी कि मैंने उसे इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि रोते रोते वही मेरे पास आई थी मदद मांगने। उसकी मदद करने, उसे बिल्कुल ठीक करने के लिए मैं अपनी कुर्बानी देने जा रही थी और तुम मुझ पर शक कर रही हो। लेकिन हाँ, Slender Man हम सबको मारना चाहता है। जो जो भी उसकी वीडियो देखेगा अपनी प्यारी चीज कुर्बान करेगा, वो शख्स और उसे जुड़े लोग मारे जाएंगे। इसके अलावा वो किसी को भी नहीं छोड़ेगा, क्योंकि लोगों को मारने से और उन्हें बर्बाद करने से उसकी ताकतें बढ़ती हैं। वो ये बातें बता ही रही थी कि तभी उसके पास वीडियो कॉल आई। उसने जैसी वीडियो कॉल उठाई, ऐसा लगा जैसे कोई उसके कमरे की तरफ आ रहा है। हेली हालांकि जल्दी से जाकर दरवाजा लॉक कर देती है, पर वो एक काले धुएं के रूप में फिर भी वहाँ आ ही जाता है। अचानक ही रेन के पीछे से शाखों के बने हाथ आते हैं और खींचकर खिड़की के जरिए उसे अपने साथ ले जाती है और हेली बस देखती ही रह जाती है, पर फिर भी उसे बचाने के लिए उसके पीछे पीछे जाती है। जंगल में आ गई थी और रेन को ढूंढने लगती है। तभी अचानक Slender Man उसके सामने भी आ जाता है, जिसके बहुत सारे पैर थे। वो मकड़ी की तरह लग रहा था जो उसके पीछे पड़ जाता है। उसे देखकर हेली बहुत डर गई, जल्दी से भागने लगती है और आकर एक पेड़ के पास खड़ी हो गई। तभी उस पेड़ की बहुत सारी टहनियां निकलकर हेली को पकड़ लेती है। उसे जकड़ती जा रही थी, अपने अंदर समाने लगती है, जिससे हेली पेड़ में गायब हो जाती है। हेली की बहन बार बार कह रही थी, नो हेली नो हेली, नहीं तुम मुझे छोड़ के नहीं जा सकती। यानी बाकी तीनों की तरह Slender Man उसे भी ले गया और इस तरह वो चारों ही दोस्ती Slender Man का शिकार बन गई, क्योंकि उन्होंने Slender Man की वीडियो देखी थी। वो तब से ही उनके दिमाग को कंट्रोल करके दिमाग से खेलने लगा। वो डरती गई, जिससे Slender Man को इन्हें मारने में आसानी हुई, क्योंकि लोगों के डर पर वो जीता है और उन्हें मारकर उन्हें बर्बाद करके वो ताकतवर होता है। वो लोगों को इतना ही बुरा दिखा सकता है जितना वो लोग देख सकते हैं, और जब वो लोग हद से ज्यादा डर जाए तो वो इन्हें मार देता है, और अगर कोई डर पर काबू पाले तो वो उसे वैसे तो छोड़ देता है पर उसे बर्बाद कर देता है, जैसे उसने हेली की बहन को किया, उसे बीमार करके। अब वो इतना चिल्लाएगी कि पागल हो जाएगी। यानी हर सूरत ही वो लोगों के साथ गलत करता है, चाहे फिर आप उसे डर जाओ या बेशक अपने डर पर काबू पालो। इसी के साथ इस मूवी की कहानी इधर ही खत्म हो जाती है।